नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news24। आपको बता दें कि 2025 बिहार विधानसभा चुनाव अब सिर पर है, कहा जाए तो बहुत ज़्यादा नज़दीक है। हालांकि chirag paswan आए दिन बिहार विधानसभा चुनाव के लिए अपने रणनीति जोरों शोरों से तैयार कर चुके हैं। उन्होंने कई जगहों पे ये भी ऐलान कर दिए हैं कि मैं इन जगहों से इस बार बिहार विधानसभा सीट में अपने पहलवान उतारूंगा, यानी अपने उम्मीदवार को उतारूंगा और उन्हें सपोर्ट करूंगा। हालांकि बात ये भी है कि एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार भी है, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के नेता यानी कि तेजस्वी यादव भी है। लेकिन बात सबसे ज्यादा गंभीर ये हो जाएगी कि chirag paswan के फैन फॉलोइंग सबसे ज्यादा है, लेकिन इस बार बिहार विधानसभा में क्या कुछ बड़े फैसले होंगे। आज हमारे साथ दो सहयोगी मौजूद हैं, श्रेया और मधुबाला। तो सबसे पहले मधुबाला, क्या कहना चाहेंगे आप?
जी बिल्कुल, chirag paswan को लेकर के अगर हम कहें तो chirag paswan विधानसभा चुनाव के लिए काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं। बड़ी बड़ी बैठक बुला रहे हैं chirag paswan, अपने चारों सांसदों को बुला रहे हैं और चारों सांसदों के साथ chirag paswan के घर पे मीटिंग होता है, वो भी देर रात मीटिंग होता है।
जी।
और देखिए जो बातें निकल करके सामने आ रही है वो यही है कि chirag paswan का इन दिनों तेवर अलग देखा जा रहा है।
बिल्कुल।
अगर हम बात करें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हनुमान माने जाते हैं chirag paswan, मोदी भी उनका सारी बातों को मानते हैं, लेकिन इन दिनों chirag paswan को आखिर क्या ऐसा हो गया है कि यहाँ पर देखा जाए तो Bjp से भी थोड़ा सा अलग रुख बदले हुए हैं। और वहीं पर अगर हम बात करें NDA Nitish कुमार से उनकी अच्छी खासी दोस्ती चल रही थी, हर एक बात अच्छी खासी हो रही थी, लेकिन इन दिनों Nitish कुमार से भी वो अलग हो गए हैं।
जी।
आखिरकार क्या हो जाता है chirag paswan को जो अपना तेवर अलग कर लेते हैं? आखिर किसी भी बात की उन्हें बुरा तो लगी है। देखिए chirag paswan लगातार तीन चीजों का लगातार सरकार के पास, यहां तक कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास गुहार भी लगा रहे थे। एक हम आपको बता दें, वक्फ बोर्ड संशोधन की जो बात है, संशोधन बिल की जो बात सामने आ रही थी उसको लेकर के यहां तक कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं। दूसरी बात हो जाती है कि chirag paswan जो एस सी एस टी आरक्षण की जो मुद्दे की बात, क्रीमी लेयर की जो बात निकल करके सामने आ रही है, उसको लेकर के भी chirag paswan पूरा समर्थन दिए हैं। यानी कि भारत बंद हुआ है तो chirag paswan समर्थन किए हैं, लेकिन अगर हम बात करें जीतन राम मांझी की तो जीतन राम मांझी ने इसका खुलकर विरोध किया है और विरोध करने के बाद chirag paswan पलटवार भी करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
और chirag paswan का इन दिनों देखा जाए तो थोड़ा सा उनका तेवर अलग दिख रहा है।
जी। अ, श्रेया, एक तरफ मोदी के हनुमान कहे जाते हैं chirag paswan, लेकिन राम से ही नाराज क्यों? आखिर chirag paswan मोदी के हर एक फैसले से अपनी नाराजगी ज-, अ, व्यतीत करते हैं, लेकिन इसी बीच अगर बात की जाती है तेजस्वी यादव की तो वो हर चीज पर एक्टिव हो गए हैं, सक्रिय हो गए हैं। हालांकि उनकी पार्टी से कई सांसद, अ, उनकी पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। इस बीच जो कहा जाए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का कोई बयान भी नहीं रह रहा है। उनका कहना है साफ तौर पे कि हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फर्क ना पड़ने से और बिहार विधानसभा चुनाव नजदीक आने से कहीं ना कहीं फर्क तो पड़ना ही है। इस पर क्या कहना चाहेंगी आप?
जी, देखा जाए तो तेजस्वी यादव जैसे वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं, कोई भी सोशल कोई भी मुद्दे पर वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं।
जी।
जैसे वैप संशोधन बिल पर भी हाल ही में उन्होंने एक बड़ा बयान सामने आया था। उन्होंने ये कहा था कि कि वो मुस्लिम के पूरे सहयोग में है, वो उनसे बैठक भी की। आपको बता दें कि वो मुस्लिम समुदाय के साथ बैठक भी किए थे और उसके बाद उनसे मिले थे और उनको ये दिलासा दिखाया था, दिलाया था कि वो उनका साथ देंगे और वो किसी भी हद में वैप संशोधन बिल को संसद में पास नहीं होने देंगे।
जी।
साथ ही साथ उन्होंने इस चीज़ को लेकर नीतीश सरकार पर भी जमकर निशाना साधा था। हम आपको बता दें कि वो नीतीश सरकार पे भी यही बोले थे कि वो उन्हें सिर्फ अपने इर्द गिर्द वाले नेताओं की सुरक्षा की चिंता है और वो लोगों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचते, वो स्वार्थी किस्म के नेता है। और उनके एक नेता ने तो ये तक बोल दिया था कि उनका कार्यकाल अब इस सांसद को लेके खत्म हो चुका है, अब उन्हें सिर्फ उन्हें सिर्फ अपनी पड़ी होती है और वो किसी भी तरीके से लोगों का मुद्दे पे ध्यान ही नहीं देना चाहते।
जी। बिल्कुल।
वो लोगों को छोड़ चुके हैं, वो त्याग चुके हैं, उन्हें लोगों से फर्क ही नहीं पड़ता कि लोग किस चीज़ से गुजर रहे हैं, उनके लोगों की पीड़ा से वो वो बिल्कुल मतलबी किस्म के इंसान बन चुके हैं, ऐसा कहना था तेजस्वी यादव का।
एक बार बिहार विधानसभा काफी नजदीक है, लेकिन chirag paswan के फैन फॉलोइंग दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। कहीं ना कहीं ये विपक्ष के नेताओं को भी गढ़ रही होगी और कहा जाए तो सीएम Nitish को अपने कुर्सी से बहुत ज्यादा प्रेम है, लेकिन कहीं ना कहीं chirag paswan को सीएम फेस के लिए काफी ज्यादा लोग पसंद करें। इस पर क्या कहना चाहेंगी?
जी हाँ, जैसे कि सबसे ज़्यादा उनके पक्ष में है बिहार के यूथ। जी हाँ, उन्हें उनसे एक उम्मीद के तौर पे वो उन्हें देखते हैं, उनसे ये उन्हें लगता है कि chirag paswan एक पढ़े लिखे नेता है, साथ ही साथ वो लोगों की बातों को समझते हैं, उनको वो स्पेशली यूथ को सबसे ज़्यादा समझते हैं, उन्हें सपोर्ट करते हैं, उनके लिए वो आवाज़ उठाते हैं, चाहे वो एस सी एस टी आरक्षण को लेकर हो या फिर वैप संशोधन बिल को लेकर हो।
जी। जी श्रेया, बिल्कुल।
तो इस पे जब अगर उनके सोच के हिसाब से अलग अगर आता है निर्णय तो ऑफ कोर्स वो इस चीज़ पे मुझे लगता है कि वो इस चीज़ पे नाराज़ है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी, क्योंकि वो चाहते थे वो ये चीज़ अपने वो दिखाते हैं अपने काम से कि वो किस तरह से कितने ज़्यादा लोगों में के बीच पॉपुलैरिटी गेन किए खुद के एक्टिवनेस से, वो कितना एक्टिव रहते हैं, ना सिर्फ सांसद और और ये सारी चीज़ों को लेकर बट का और भी ज़्यादा वो लोगों के बीच जाते हैं, उन्हें सुनते हैं, उन्हें समझते हैं और इसी कारण दिन पर दिन उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जाती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि वो एक उम्मीद उम्मीद है लोगों के बीच उन उनसे कि हाँ वो उनके भविष्य को अच्छा करेंगे।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी श्रेया। बिल्कुल।
जहाँ लोगों को अभी देख देख कुछ दिन पहले बीपीएससी का मामला हुआ था, जिस तरीके से बीपीएससी लाठी चार्ज किया गया था, जी हाँ, तो उन उसमें क्या दिख रहा है, अब लोगों को अपना भविष्य अंधकार में दिख रहा है।
जी बिल्कुल। लाठी चार्ज किया गया उन पे।
तो उसी में जब chirag paswan एक बड़े उम्मीद के तौर पे, उम्मीदवार के तौर पे उनके उनके लिए भगवान के रूप में सामने आते हैं, क्योंकि उन्होंने ये विश्वास दिलाया है अपने यूथ को कि हाँ वो उनकी उनकी बात सुनेंगे, समझेंगे और उसको लेकर ही आगे का फैसला लेंगे और सरकार बनाएंगे।
जी श्रेया। बिल्कुल। जी मधुबाला, जैसा कि अभी श्रेया ने कहा कि जिस तरह से बिहार में आए दिन अपराध बढ़ रहे हैं, यहाँ तक कि बच्चों के भविष्य के साथ खेला जाता है, इसी बीच chirag paswan पे लोग भरोसे की जो उम्मीद है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। लेकिन बिहार विधानसभा चुनाव में जिस तरह से chirag paswan अपनी रणनीति तैयार कर रहे हैं, इसी बीच कहा जाए तो विपक्ष के नेता और यहाँ तक कि सबसे बड़े कोई चेहरा बना है तो वो है प्रशांत किशोर, वो भी काफ़ी एक्टिव हो गए। जिस तरह से बच्चों के भविष्य के बारे में जैसा कि श्रेया ने अभी कहा तो प्रशांत किशोर तो सबसे ज्यादा मद्देनजर रखते हैं, यानी इस बार chirag paswan चारों तरफ से घिर जाएंगे, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, chirag paswan घिरने वाले नहीं है। प्रशांत किशोर बड़ी बड़ी दावा कर रहे हैं, ये बात सच है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि इससे chirag paswan को कोई फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि chirag paswan खुद एक युवा चेहरा है और युवा चेहरा को अभी देखा जा रहा है।
जी जी जी।
बिहार में कहाँ प्रशांत किशोर का उतना नाम उछला है जितना chirag paswan का उछला है।
मधुबाला, आपको रोकना चाहूंगी मैं, माफ कीजिएगा। जैसा कि अभी आपने कहा युवा चेहरा और chirag paswan को देखा जा रहा है, लेकिन ये भी बातें निकल के सामने आ रही है कि Nitish कुमार के बेटे को भी लोग राजनीति में लाने की मांग कर रहे हैं, तो क्या chirag paswan के कंपैरिजन में Nitish कुमार के लड़के खड़े हो पाएंगे?
हम्म हम्म देखिए, chirag paswan के कंपैरिजन की अगर हम बात करें तो Nitish kumar के बेटे की अभी तक बात चल रही थी, हल्की फुल्की चल रही थी, आई थी कि वो भी राजनीति में कदम रखेंगे, लेकिन उनका बेटा ने खुद पीछे हटा है, वो खुद नहीं आना चाहते राजनीति में।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
लेकिन chirag paswan को जिस तरीके से इस बार लोग बिहार क्या पूरे देश में chirag paswan का नाम गूंज रहा है, chirag paswan को लोग पसंद कर रहे हैं, युवा चेहरा है और युवा चेहरा के साथ साथ he is a very knowledgeable person.
जी।
तो एक तरफ आपको हम बता दें कि chirag paswan काफी एक्टिव नेता माने जा रहे हैं, काफी एक्टिव हैं, हर एक मुद्दे को अच्छे से कवर करते हैं, जैसे कि एजुकेशनल हब बनाने की बात करते हैं, ऐसे बच्चे को लेकर के यहाँ से बिहार के बच्चे दूर देश जाकर के पढ़ाई कर रहे हैं, उसको लेकर के भी chirag paswan काफ़ी एक्टिव नजर आ रहे हैं।
जी।
तो कहीं से भी ये हम नहीं कह सकते हैं कि chirag paswan को किसी से डरने की ज़रूरत है या फिर chirag paswan को कोई घेरे में रख सकता है। दूसरी बात अगर हम बात करें विधानसभा चुनाव को लेकर के, तो विधानसभा चुनाव को लेकर के chirag paswan का देखिए कल झारखंड में बैठक होने वाली है, कार्य कार्यकारिणी बैठक होने वाली है।
जी।
चिराग पासवान दल थल के साथ वहां बैठक बुलाए हैं और बैठक में देखिए कल क्या कुछ बातचीत होती है, क्या कुछ वहां से निकल करके आती है, वो तो अभी पता नहीं चली है, वो तो हम लोग अगले जानकारी में देंगे।
जी। जी।
लेकिन उससे पहले अगर हम बता दें तो, तो आपको पहले भी एक खबर में मैंने बताया था कि चिराग पासवान अपनी बड़ी लिस्ट तैयार कर ली और लिस्ट में उन्होंने क्या कुछ बातें भी रखा है। इस बार वो कुछ ज्यादा ही एक्टिव है विधानसभा चुनाव के लिए, जिस तरीके से वो लोकसभा चुनाव में अपना पर्चा लहराया है। लेकिन एक बात अगर कहें तो विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में जमीन आसमान की फर्क हो जाती है और फर्क के साथ अगर हम कहें तो चिराग पासवान कुछ ज्यादा ही एक्टिव नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी हाँ, प्रशांत किशोर भी एक्टिव नजर आ रहे हैं, नीतीश कुमार भी एक्टिव नजर आ रहे हैं, वहीं पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी।
जी।
लेकिन अब ये देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है प्रिया, क्या विधानसभा चुनाव के बाद क्या कुछ होने वाला है बिहार में।
जी। जी श्रेया, जिस तरह से अभी मधुबाला ने कहा कि चिराग पासवान काफ़ी सक्रिय हो गए हैं, is very knowledgeable person, but आपको क्या लगता है चिराग पासवान के नॉलेजेबल होने से क्या इस बार बिहार की जनता जो है उन पर फिर से भरोसा जताएगी? हालांकि हाजीपुर में आए दिन जिस तरह से मामले उठते गए, कहीं ना कहीं वहाँ के जो पर्सन है, वहाँ की जो जनता है, कहा जाए पब्लिक है, वो काफ़ी ज़्यादा डगमगाई थी। हालांकि चिराग पासवान के कई जगह नारे भी लगे, इस्तीफा दो, लेकिन वो सब बातों को हम बाद में मद्देनजर रखेंगे। लेकिन अभी बिहार विधानसभा चुनाव हमारे नजदीक आ गया है। इसी बीच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जो बयानबाजी करे, लेकिन कहीं ना कहीं राजद से सारे नेताओं का जाना, इस्तीफा देना, ये बड़ी बात नजर सामने आ जाती है। क्या लालू परिवार इस बार बिहार विधानसभा में फिर से लालू की जय जयकार करेंगे या नहीं, या चिराग पासवान की जय जयकार रहेगी?
मुझे जहाँ तक लगता है कि जैसे कि तेजस्वी यादव की जेडीयू में किस तरीके से जब लोग छोड़ के जा रहे हैं तो उस पर लोगों का एक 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 अलग सा वो मुझे लगता है प्रक्रिया देखने को मिलेगी कि उस पर विश्वास करें या ना करें, वो उस पर ज़रूर डगमगाएंगे, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये चीज़ कह सकते हैं कि वो स्टेबल नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी श्रेया,
उनकी उनकी जो उनकी जो पार्टी है उसमें लोग एक के बाद एक उसे छोड़ के जा रहे हैं, तो लग रहा है कि ये पार्टी स्टेबल नहीं है।
कहीं ना कहीं उनके बर्ताव की वजह से, यानी जो पार्टी में लोग मौजूद हैं उससे तेजस्वी यादव का बर्ताव सही नहीं है या लालू परिवार के बर्ताव सही नहीं है, जो इस तरह से नेताओं का एक ही बार जाना लगा हुआ है।
तो तो इसी चक्कर में लोग ज़रूर कतराएंगे उन पे विश्वास करने से पहले।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जहां दूसरी तरफ चिराग पासवान की बात है तो उन पे आए दिन कई सवाल भी उठते हैं, बट वो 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 हमेशा एक्टिव रहते हैं, वो अपने सब अपनी जनता से बात करते हैं, उनके सामने आते हैं, उनके सपोर्ट में खड़े रहते हैं।
जी।
तो यहाँ जहाँ तक ये बात है तो वो देखा जाए तो दोनों से बिल्कुल एक अपोजिशन दिख रहा है कि एक जहां एक को कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके पार्टी में कोई रहे या ना रहे, बट दूसरे तरफ चिराग पासवान ये आश्वासन, ये विश्वास दिलाते हैं लोगों पे कि आप हम पर विश्वास कर सकते हैं। वो काफ़ी स्टेबल तरीके की पार्टी को बनाकर आए हैं इस विधानसभा चुनाव के लिए।
जी।
तो इसके बाद जो उनका जो यूथ का जो विश्वास है उनके ऊपर, वो आए दिन वो पढ़ाई को लेके, जैसे कि बिहार से काफ़ी बच्चे, बिहार से क्या पूरे देश में काफ़ी बच्चे बाहर चले जाते हैं पढ़ने के लिए, अन्य राज्य में चले जाते हैं।
अन्य राज्यों में जाते हैं, जी।
बिहार छोड़ के ही कितने बच्चे अन्य राज्यों में चले जाते हैं अपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने, अपनी मास्टर्स कंप्लीट करने। क्यों उन्हें लगता है कि यहाँ की शिक्षा व्यवस्था पर वो भरोसा नहीं कर सकते या फिर वो उतनी अच्छी नहीं है? तो chirag paswan ने उन्हें ये विश्वास दिलाया है कि
जी श्रेया, अभी आपने शिक्षा की बात की, यहाँ तक कि बिहार में ये चीज़ें देखा गया, अगर मैं सूत्रों के मुताबिक बताऊं तो कि बिहार में सबसे ज़्यादा कहा जाए तो अटेंडेंस काफ़ी ज़्यादा है यहाँ बिहार के लोगों के लिए। सबसे पहले रोहतास की बात की जाए, रोहतास में अटेंडेंस के मामले में सबसे ज़्यादा, लेकिन वहाँ शिक्षा की जो बहाली हो रही है, वहाँ जो शिक्षक नियुक्त रह रहे हैं उनमें शिक्षा का कोई भी प्रमाण नहीं देखने को मिल रहा है। जो बच्चों को शिक्षा दी जा रही है उसमें भी गड़बड़ी देखने को मिल जा रही है। तो ये कहीं ना कहीं बिहार की शिक्षा व्यवस्था पे अहम सवाल मुद्दा खड़ा कर देता है।
जी बिल्कुल, कहते हैं ना शिक्षक एक भगवान के रूप में लोगों को हम्म हाँ जी हाँ, अटेंडेंस की बात की जाए तो लोगों को यही लगता है कि अगर वो कॉलेज जा रहे हैं तो अगर उनकी 75% अटेंडेंस है, अगर वो उसे मेंटेन कर रहे तो बस हो गया, उन्हें एक डिग्री मिल गई और उनका काम वहीं ख़त्म हो जाता है, क्योंकि कॉलेज जाना सिर्फ एक महज डिग्री की बात रह गई है कहा देखा जाए तो।
अटेंडेंस कंपलसरी नहीं है एजुकेशन के लिए। जी जी बिल्कुल। जी,
लेकिन असल में ऐसा नहीं होता। आप उस तीन साल पाँच साल के ड्यूरेशन में आप क्या सीखते हो, आपको क्या ज्ञान प्राप्त होता है, वो मैटर करता है।
वो मैटर करता है, बिल्कुल।
सिर्फ एक कॉलेज सिर्फ अटेंडेंस तक ही सीमित नहीं है।
जी
देखा जाए तो लोग और भी कई चीज़ों पर उस उसके अलावा भी फोकस करते हैं। पूरे कॉलेज टाइम पे उनके इंटर्नशिप, उनके जॉब अपॉर्चुनिटीज़, हर एक चीज़ एक के बाद एक मायने रखती है, क्योंकि वो ना सिर्फ उनके भविष्य को डिसाइड करती है कि वो क्या बनेंगे फ्यूचर में, बल्कि उन्हें एक टैलेंट मिलता है अपने ऊपर, अपने अंदर एक आश्वासन भी मिलता है, एक विश्वास भी पैदा होता है कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ।
जी श्रेया, बिल्कुल।
तो उसके लिए एक सही शिक्षा व्यवस्था बिहार में लाना काफ़ी ज़रूरी हो गया है, क्योंकि लोगों का धीरे धीरे करके बिहार की शिक्षा व्यवस्था से विश्वास उठते जा रहा है, शिक्षा से उठते जा रहा है, शिक्षकों से उठते जा रहा है, इसके साथ साथ यहाँ के नेताओं से भी उठते जा रहा है।
बिल्कुल।
तो इस पे वो chirag paswan ने जहाँ एक विश्वास दिखाया है कि वो इसमें सुधार लाएंगे, लोगों के लिए काम करेंगे, शिक्षा व्यवस्था पे काम करेंगे, बिहार के यूथ के लिए काम करेंगे, तो वो उन्हें काफी पॉपुलर बनाता है।
जी श्रेया, बिल्कुल। मधुबाला, आपसे मेरा आखिरी सवाल है, जिस तरह से अभी बिहार विधानसभा नजदीक आ चुकी है, लेकिन मोदी के हनुमान कहे जाने वाले chirag paswan राम को ही नाराज कर दे रहे हैं।
जी हम्म
कभी उनके आरक्षण के मुद्दों पर वो अपने खुशी नहीं व्यतीत करे, यहीं बिहार को विशेष राज्य के दर्जे की मांग जब नहीं पूरी हुई थी उस समय भी chirag paswan बहुत नाराज हुए थे, लेकिन जैसे ही विशेष पैकेज मिलता है तो वो खुश हो जाते हैं, बजट को लेकर खुश हो जाते हैं।
बिल्कुल।
विशेष पैकेज की दूर की बात, मैं बजट की बात को तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जो बिहार का बजट मिला है कहीं ना कहीं बिहार के हर एक मुद्दों को देखकर मिला है। लेकिन कहा जाए chirag paswan की अभी बिहार विधानसभा के लिए, तो क्या लगता है आपको, क्या मोदी जी तो दोनों को मानते हैं, रहा बात nitishkumar, रहा बात chirag paswan, दोनों उनके आपसी और काफी कहा जाए तो पास के नेता है, तो क्या होगा मोदी के लिए ये बहुत चुनौतीपूर्ण हो सकता है?
देखिए, हनुमान कभी भी राम को नाराज या फिर नहीं तंग कर सकते, क्योंकि हनुमान माने जाते हैं तो चिराग पासवान भी इज्जत करते हैं।
जी।
मैंने पहले भी कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कुछ ज़्यादा ही इज्जत करते chirag paswan.
Chirag paswan, बिल्कुल।
और दूसरी बात यहाँ पे ये हो जाती है कि जी हाँ, chirag paswan थोड़ा सा नाराज चल रहे हैं, थोड़ा सा अलग तेवर किए हुए हैं, क्योंकि chirag paswan दलितों के नेता माने जाते हैं, बड़े नेता माने जाते हैं। और chirag paswan इस तरीके से जिस बार इस बार जीत हासिल किए हैं, तो chirag paswan का ये फर्ज बनता था कि एस सी एस टी आरक्षण जो क्रीमी लेयर का जो मुद्दा निकल करके सामने आ रहा है, उसको लेकर के भी वो काफ़ी एक्टिव हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास वो अपनी बातों को भी रखे थे, काफ़ी ज़्यादा विरोध भी प्रदर्शन किए थे।
जी।
उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी आवाजें उठाई थी, बड़ी बैठक बुलाई थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ तौर पर इसका बड़ा खुलासा भी किया था कि संविधान के खिलाफ हम नहीं जाएंगे, जो चलते आया है वही।
जी।
इस वजह से chirag paswan थोड़ा सा खुशी भी जाहिर किए थे।
बिल्कुल, बिल्कुल मधुबाला।
लेकिन जिस तरीके से भारत बंद किया गया है उसके बाद से chirag paswan थोड़ा सा अलग अलग डिस्टेंस कर रहे हैं।
जी, जी।
लेकिन देखिए, मोदी के हनुमान हैं तो कहीं ना कहीं मोदी के पास फिर से जरूर जाएंगे।
बिल्कुल, तो जैसा कि अभी आपने हमारे दोनों सहयोगियों को सुना, श्रेया और मधुबाला। श्रेया ने उन मुद्दों को उठाया, बिहार की शिक्षा व्यवस्था के ऊपर बात की, यहाँ तक कि इन मुद्दों को घुमाते उन्होंने जिस तरह से कहा है कि शिक्षा व्यवस्था के जरिए बिहार के नेता भी कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के खिलाफ आगे बढ़ रहे हैं। जिस तरह से बीपीएससी परीक्षा में आपको साफ तौर पर देखने को मिला कि किस तरह से छात्रों पर लाठीचार्ज किया गया। इसी बीच मधुबाला ने भी बड़ी दावा सामने रखा कि chirag paswan के लिए चुनौतीपूर्ण कुछ हो ही नहीं सकता है। रहा बात तेजस्वी यादव का, तो आपके समक्ष हमने कई बातों को बताया कि किस तरह से नेता उनकी पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं, क्योंकि लालू परिवार अपने ही पार्टी के लोगों को इज्जत नहीं देते हैं। उन्हें इज्जत की बात किया जाए तो जिस तरह से उनसे चुनावी दौरे में अपने नेता पे विश्वास नहीं जता पाए, तो कहीं ना कहीं इसका असर मिलेगा। और बिहार विधानसभा में क्या कुछ होगा, किस तरह की रणनीति तैयार की जा रही है, ये तो हम आपके समक्ष करते ही रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिएगा, पल पल अपडेट लेते रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद। क्लिक कीजिए।